वेल्कम टू मा यूटूब चैनल एलेक्रोनिक एंड कोड इस वीडियो में हम स्ट्रीट लाइट को कंट्रोल करेंगे एक LDR मॉड्यूल का यूज करके तो पहले समझते हैं हम LDR मॉड्यूल होता है इसमें में जो मेन कंपोनेंट होता है वो आपका है LDR, LDR that means light dependent register मदब इसकी resistance light पे depend करती है resistance क्या होता है इट अपोस, flow of current मतलब जो current के मार्ग में औरोद उत्पन करता है उसको हम क्या बोलते हैं resistance बोलते हैं इस LDR का जो resistance है वो totally depend करेगा lights के उपर इसको डाइग्राम की help से समझते हैं जब तक LDR में आपका light पढ़ते रहेगा उतने समय पर इसका resistance कम रहेगा उस time पे आपका current फूरा flow होगा और जब आपका light बंद हो जाएगा तो इस LDR का जो resistance है वो high हो जाएगा और कोई भी current फ्लो नहीं होगा farming को देखते हैं जहां पर LDR के जो pin है उसको A0 से define किये हैं और LDR के value को हम लोग 0 से slice कर दिये हैं उसके बाद हम लोग यहां पर इस program में main यह concept है कि इसमें आपका LDR के values को define किये है मतलब जैसे जैसे आपका day का light कम होते जाएगा sunlight कम होते जाएगा वैसे वैसे ही आपका street light धीरे धीरे ही glow करना start करेगा यहां पर concept यह है कि जब आपका LDR का value less than 10 रहे उस time आपका dark रहेगा that means आपका street light on नहीं होगा और जैसे LDR का value under 200 में आएगा वो आपका street light हलका सा dim करेगा फिर अगर LDR का value under 500 में आ जाता है तो उस time light करेगा और under 800 होता है तो bright करेगा अगर 800 से उपर हो जाता है तो वो अपने full strength से bright होगा lights ओके तो चलिए इस program को हम compile कर लेते हैं सबसे पहले verify करेंगे तो यहां पर verify कर लेते हैं कि हमारा program सही है या नहीं यहां पर compiling done हो चुका है मतलब हमारे त्रू जो लिखा गया program है वह एकदम right है चलिए इसको हम लोग अपने hardware पर चलते हैं और इसको हम लोग अडिनो में इसको क्या करते हैं अप्लोड करते हैं सिंपल सा अप्लोड करने से पहले फिर से हम वही प्रोसेस अपनाएंगे टूल्स पर जाएंगे यहां पर बोट को चूज करेंगे इसको अप्लोड कर देंगे यह अप्लोड कर देंगे यह अप्लोडिंग स्टार्ट हो गया यह आपका कनेक्शन एकदम कंप्लीट हो चुक है जैसे कि मैंने सर्किट डाइग्राम में आपको सारे पिन कैसे कनेक्शन करना है वो सब चीजे बता चुका हूँ यहाँ पर आप लोग देख रहे होगे यह आपका LDR मॉड्यूल है यह हमने एडवांस वर्जन का जो मॉड्यूल आ रहा है LDR मॉड्यूल वो यूज किया है क्योंकि इसमें एक इनवर्टर बटन भी होता है इस इनवर्टर बटन की हेल्प से हम आपरेशन को इनवर्ट कर स लगते हैं और यहाँ पर आपका एक LDR दिख रहा होगा यह आपका LDR है और एक हम लोगों ने ब्रेट बोर्ट का यूज किया है जिसमें हम लोग LEDs को कनेक्शन किया है नौर्मली सा और एक ordino का यूज किया है जिसमें हम लोग प्रोग्राम को already चलिए अब हम इस प्रोजेक अल में अंध्यरा डालते है जैसे ही मैंने उसको अंध्यला किया आपका light on हो चुका है अब जैसे हम इसको हटाते हैं फिरसे LDR में light आना स्टार्ट हो गया आपका light फिरसे off हो चुका है फिर से हम क्या करते हैं एक बार repeat करते हैं इस process को फिर से मैं अंधिला लाता हूं आपके LDR में अब फिर से आपका light क्या हो चुका है? on हो चुका है अब मैं जैसे ही हटा दिया lights आने लग गए आपके LDR में ये आपका सारे lights आपके off हो चुके हैं यदि हमें operation को inverse perform करना है तो हम यहाँ पे invert का जो बटन दीख रहा है आपका LDR module में उसको हम लोग एक बार प्रेस कर देते हैं तो आप लोग देख रहे होगे जब तक आपके LDR में light पढ़ते रहेगी आप जब तक day रहेगा आपका सारा जो lights हैं वो on रहेंगे और जैसे ही आपका मान के चलते हैं कि जैसे ही हम इसको lights को बंद कर देते हैं तो आपका क्या हो गया पूरे light automatic off हो गया तो इस type से आप लोग invert का button का use करके आप लोग क्या कर सकते हो operation को भी invert कर सकते हो आप लोग operation को हम फिर से एक बार invert करके देखते हैं देखिए फट से जब तक आपका LDR में light फट हैं अभी अभी आपका जो LEDs हैं वो on नहीं हो रहे हैं अब जैसे ही हम इसको अंधेला देते हैं आपके LDR को ये आपका light फिर से on हो चुका है जैसे इसको फिर से light देते हम LDR मॉड्यूल को आपका फिर से initially आपका light off हो चुका है वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए comment कीजिए और हाँ चैनल को subscribe करना ना भूलिए